नमस्कार दोस्तों, PL TRICKS में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज की इस क्लास में UPSSSC samanya jankari के प्रीवियस ईयर में पूछे गए computer के चैप्टर वाइज क्वेश्चंस की क्लास को लेकर आया हूं और इस क्लास में हम लोग computer के चैप्टर वाइज क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। दोस्तों आइए शुरू करते हैं। पहला टॉपिक है यहाँ पर computer एक परिचय से संबंधित question number first. Question number first दिया गया है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस व्यक्ति को कंप्यूटिंग के जनक के रूप में जाना जाता है? तो यहाँ पे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए चार्ल्स बैबेज। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अगला है क्वेश्चन नंबर सेकेंड दोस्तों, computer के जन्मदाता कौन है? तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन डी चार्ल्स बैबेज। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्ड है दोस्तों, किसे आधुनिक computer का जनक माना जाता है? आपको इस क्वेश्चन का राइट आंसर देना है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी चार्ल्स बैबेज। आधुनिक computer का जनक चार्ल्स बैबेज को माना जाता है। 1830 के दशक में इन्होंने विश्लेषणात्मक इंजन को विकसित किया जिसे आधुनिक डिजिटल computer का अग्रदूत कहा जाता है। तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर है computer का विकास से संबंधित क्वेश्चन नंबर फोर, पारंपरिक computer में सीटीआर मॉनिटर होते थे, सीआरटी, सीआरटी का क्या अर्थ है आपको बताना है दोस्तों। तो यहाँ पे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सीआरटी का पूरा नाम कैथोड रे ट्यूब है। ऑप्शन ए यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव है दोस्तों, पहली पीढ़ी के computer में यहाँ पे आपको फिल करना है का प्रयोग किया जाता था। तो यहाँ पर आपको इस क्वेश्चन का राइट आंसर देना है। तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा दोस्तों ऑप्शन ए निर्वात नलिकाओं वैक्यूम ट्यूब ट्यूब्स का। ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटरों में वैक्यूम ट्यूब का प्रयोग किया गया था दोस्तों। computer की प्रथम पीढ़ी की शुरुआत की यदि हम बात करें तो 1946 में एनिएक नामक computer के निर्माण में हुआ था। प्रथम computer के पीढ़ी के कंप्यूटरों के लक्षण दोस्तों निर्वात नालिकाओं का प्रयोग था, पंच कार्ड पर आधारित थे, संग्रहण के लिए चुंबकीय ड्रम का प्रयोग किया गया था दोस्तों। तो आप लोग ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर अगला है सिक्स है, computer की दूसरी पीढ़ी किस पर आधारित थी आपको बताना है दोस्तों। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी प्रथनको। ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। दूसरी पीढ़ी के कंप्यूटरों में निर्वात ट्यूब की जगह ट्रांजिस्टर का प्रयोग किया गया था। यह सस्ता और बिजली की कम खपत करता था। वैक्यूम ट्यूबों की तुलना में अधिक विश्वसनीय और तेज था। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन है, computer माउस का आविष्कार किसने किया था? तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा computer के माउस का आविष्कार डगलस सी एंगलबर्ट ने सन 1960 में किया था दोस्तों, 1960 में किया था। माउस का पहली बार प्रयोग सन 1973 में हुआ था।
तिहत्तर में जोरोक्स जेरोक्स अल्टो कंप्यूटर सिस्टम के साथ में किया गया था दोस्तों। तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, डगलस एंगलबर्ट। क्वेश्चन नंबर अगला है एट है क्वेश्चन नंबर, भारत में प्रथम कंप्यूटर कहाँ प्रतिस्थापित किया गया? तो राइट आंसर हो जाएगा option B, Indian Statistical Institute Kolkata. Indian Statistical Institute Kolkata में किया गया था दोस्तों। तो ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। भारत में प्रथम कंप्यूटर भारतीय सांख्यिकी संस्थान कोलकाता में वर्ष 1955 में स्थापित किया गया था। यह जापान के बाहर एशिया में स्थापित पहला कंप्यूटर था। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन है दोस्तों, कैलकुलेटर किस प्रकार की कंप्यूटर कार्य पद्धति पर कार्य करता है? तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, digital computer. Calculator digital computer की पद्धति पर कार्य करता है। कंप्यूटर एक प्रकार की गणितीय गणना करता है। ऑप्शन सी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन है, निम्नलिखित में से कौन एक 2018 में स्थापित भारत का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर है? दोस्तों यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो, ऑप्शन डी हो जाएगा, माफ कीजिएगा, प्रत्यूष। प्रत्यूष इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा। प्रत्यूष भारत का सबसे तेज कम, सुपर कंप्यूटर है। Pratyush Indian Institute of Tropical Meteorology Pune और National Centre for Media Medium Range Weather Forecast Noida में सफल होने वाला सुपर कंप्यूटर है। यह जनवरी 2018 में स्थापित किया गया था। यह भारत का पहला मल्टी पेटाफ्लॉप्स श्रेणी का सुपर कंप्यूटर है। यह 6.8 पेटाफ्लॉप्स की गति से गणना करने में सक्षम है। ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 11 है, थ्री जी, फोर जी और फाइव जी की मोबाइल प्रौद्योगिकी श्रृंखला में जी का क्या अर्थ होता है दोस्तों आपको बताना है। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा option D generation. Three G, four G, five G, G, G का अर्थ जनरेशन होता है दोस्तों। जब भी किसी फ़ोन में नई तकनीकी आती है तो उसे नेक्स्ट जनरेशन स्मार्टफोन कहा जाता है। जैसे नई टेक्नोलॉजी आती है उसका वर्जन अपग्रेड कर दिया जाता है। इस टेक्नोलॉजी के बदलाव के साथ साथ नए आने वाले फ़ोन में भी काफ़ी बदलाव आता है। तो ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर एनालॉग आउटपुट को डिजिटल फॉर्म में परिवर्तित करने से मुख्यतः संबंध है? तो राइट आंसर हो जाएगा option C hybrid computer. Hybrid computer analogue output को डिजिटल फॉर्म में परिवर्तित करने का कार्य करता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, 1943 में जे डब्ल्यू मांचली और जे प्रेस्पर इकर्ट द्वारा कि, बिना किसी भी यांत्रिक हिस्सों के बनाए गए पहले कंप्यूटर को क्या कहा गया था? तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा ENIAC. Option A right answer बनेगा दोस्तों।
अगला क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 14 है यहाँ पर, कंप्यूटरों की दूसरी पीढ़ी सेकेंड जनरेशन किस दौरान देखी गई थी? तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा 1956 से 1963। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15 है दोस्तों, यहाँ पर, यहाँ पे आपको फिल करना है, वर्ष से तृतीय पीढ़ी के कंप्यूटर का प्रयोग शुरू हुआ था। तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा 1965 से 1971 के दौरान हुआ था दोस्तों। तीसरी पीढ़ी के कंप्यूटरों में एकीकृत परिपथ या आईसी का इस्तेमाल किया गया था। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 16 है, भारत का सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटर प्रत्यूष आईआईटीएम भारतीय उष्णकटिबंधीय मौसम विज्ञान संस्थान में स्थापित किया गया था। तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन डी हो जाएगा, पुणे में स्थापित किया गया था दोस्तों, आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अगला है 17 क्वेश्चन नंबर, वह कौन सा नियम है जो बताता है कि प्रोसेसर की गति या कंप्यूटर की समग्र प्रसंस्करण शक्ति प्रत्येक दो वर्ष पर दोगुनी हो जाएगी? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, मूर का नियम। इंटेल के संस्थापक गार्डन मूर ने सबसे पहले कंप्यूटर की प्रसंस्करण शक्ति का बारीकी से अध्ययन किया था। कहा था कि आईसी पर निर्मित होने वाले ट्रांजिस्टरों की संख्या प्रति वर्ष में दोगुनी हो जाएगी, किंतु बाद में इसे संशोधित करके उन्होंने यह कहा कि संख्या प्रति दो वर्ष में दोगुनी होती चली जाएगी। तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18 है, यहाँ पे आपको फिल करना है, कंप्यूटर का सबसे आम प्रकार है, इसका उपयोग आमतौर पर द्विआधारी संख्या प्रणाली का उपयोग करके मात्राओं के साथ जानकारी को संसाधित करने के लिए किया जाता है। तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, डिजिटल, इसका सही जवाब है दोस्तों। डिजिटल कंप्यूटर कंप्यूटर का सबसे आम प्रकार है, इसका प्रयोग व्यापार, बैंकिंग, शिक्षा, मनोरंजन में किया जाता है। इसका उपयोग आमतौर पर द्विआधारी संख्या प्रणाली का उपयोग करके मात्राओं के साथ जानकारी को संसाधित करने के लिए किया जाता है, आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19 है, भारत में निर्मित प्रथम सुपर कंप्यूटर को क्या नाम दिया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी परम। परम 8000 को भारत का पहला सुपर कंप्यूटर माना जाता है। यह 1991 में सीडैक द्वारा बनाया गया था दोस्तों। आदित्य भारतीय मौसम विभाग संस्थान पुणे द्वारा बनाया गया है, सुपर कंप्यूटर है। वर्तमान में परम सिद्धि एआई भारत का सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटर है। महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इनपुट और आउटपुट से संबंधित क्वेश्चन नंबर 20 है, किस प्रकार का डिवाइस डिजिटल सिग्नल को किसी ऐसे रूप में रूपांतरित करता है जो उपयोगकर्ता के लिए सुगम होता है? तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, आउटपुट डिवाइस। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। आउटपुट डिवाइस डिजिटल सिग्नल को किसी ऐसे रूप में रूपांतरित करता है जो उपयोगकर्ता के लिए सुगम होता है, जैसे कि मॉनिटर है, प्रिंटर है, स्पीकर आउटपुट डिवाइस के उदाहरण हैं दोस्तों, आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 21 है, प्रिंट देने के लिए क्या सिलेक्ट करेंगे? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए फाइल।
प्रिंट देने के लिए फाइल सेलेक्ट करेंगे, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 22 है, परिधि उपकरण कार्य क्षमता जोड़ने के लिए कंप्यूटर सिस्टम से कनेक्ट होते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा परिधि उपकरण इनमें से नहीं है? तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, मदरबोर्ड। यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा। मदरबोर्ड परिधि उपकरण नहीं है, यह कंप्यूटर का ही प्रमुख अंग है, जबकि अन्य विकल्प परिधि उपकरण है जो कंप्यूटर सिस्टम से जुड़े रहते हैं। दोस्तों आप लोग ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 23 है, यहाँ पे आपको फिल करना है, निर्देशों का एक संग्रह है जो कंप्यूटर द्वारा निष्पादित किए जाने वाला एक विशिष्ट कार्य है। तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन सी प्रोग्राम। एक कंप्यूटर प्रोग्राम आमतौर पर एक विशिष्ट कार्य निष्पादित करता है। सॉफ्टवेयर निर्देशों का एक संग्रह है जो यूजर को कंप्यूटर, उसके हार्डवेयर तथा अन्य घटकों को एक विशिष्ट कार्य करने में सक्षम बनाता है। क्वेश्चन नंबर 24 है, निम्न में से कौन सा कार्य किसी कंप्यूटर के सीपीयू द्वारा निष्पादित नहीं किया जाता है? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, निर्देश व्याख्या। किसी कंप्यूटर के सीपीयू द्वारा निम्नलिखित कार्यों को निष्पादित किया जाता है, जैसे डाटा को स्थायी रूप एकत्रित करना, निर्देश प्राप्त करना, डाटा प्रसंस्करण करना। सीपीयू को कंप्यूटर का मस्तिष्क दिमाग कहा जाता है। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला है 25 क्वेश्चन नंबर, आपको यहाँ पे फिल करना है। केंद्रीय प्रसंस्करण क्रमण इकाई सीपीयू और मुख्य स्मृति के बीच एक बफर के रूप में कार्य करता है। तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा ऑप्शन बी, कैश स्मृति। कैश मेमोरी एक विशेष प्रकार की तीव्र गति की मेमोरी होती है जो कि कंप्यूटर की प्रोसेसिंग की गति को बढ़ा देती है। यह मेमोरी सीपीयू और मुख्य मेमोरी के बीच एक बफर के रूप में कार्य करती है। क्वेश्चन नंबर अगला है 26 क्वेश्चन नंबर, यहाँ पे आपको फिल करना है। एक प्रकार का लघु प्रोग्राम है जो कंप्यूटर को उस समय से नियंत्रित करता है जब से यह ऑन होता है और तब तक जब तक ऑपरेटिंग सिस्टम उसे अपने नियंत्रण में ना ले। तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, B O I S. B O I S basic input output system संक्षिप्त रूप है। इसका उपयोग बूटिंग प्रक्रिया के समय हार्डवेयर इनिशियलाइजेशन करने के लिए किया जाता है। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 27 है दोस्तों, यहाँ पे कंप्यूटर संसाधक के रूप में एएलयू का पूर्ण स्वरूप क्या है दिए गए ऑप्शंस में से। तो राइट आंसर हो जाएगा arithmetic logic unit. Option A यहाँ पे राइट आंसर बनेगा। क्वेश्चन नंबर 28 है, कंप्यूटर के सभी हार्डवेयर की जांच निम्न में से कौन करता है? तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा इस क्वेश्चन का दोस्तों ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा B I O S. B I O S यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 29 है, कौन सी कोड बी आई ओ एस सर्वोत्तम परिभाषित करती है? तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा फर्मवेयर। फर्मवेयर हार्डवेयर डिवाइस में स्थायी रूप से इंस्टॉल किया जाता है। फर्मवेयर बैकग्राउंड किया जाता है। फर्मवेयर बैकग्राउंड में हार्डवेयर को कंट्रोल करके संचालित करने या मेंटेन रखने के लिए होता है दोस्तों। यह प्रोग्राम किए गए निर्देशों का एक सेट है जो video card, B I O S, keyboard या हार्ड ड्राइव जैसे हार्डवेयर डिवाइस में प्रयोग होता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी है दोस्तों। एलयू का विस्तृत रूप है, इनमें से कौन सा है दोस्तों? तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, निम्न में से क्या बाई बी आई ओ एस की भूमिका का वर्णन करता है दिए गए ऑप्शंस में से? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, यह एक प्रोग्राम है जो रोम से निष्पादित होता है जब कंप्यूटर चालू होता है। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है, सीपीयू का वह भाग जिसमें सर्किटरी लगा होता है और जो संग्रहित प्रोग्रामों को पूरा करने या निष्पादित करने के लिए पूरे कंप्यूटर सिस्टम को निर्देशित करने के लिए विद्युत संकेत का प्रयोग करता है, उसे किस नाम से जाना जाता है? तो राइट आंसर दोस्तों यहाँ पर बनेगा इस क्वेश्चन का option A control unit, option A right answer हो जाएगा। Next question, question number thirty three है, एक संसाधक के आंतरिक डेटाबेस में बिट्स की संख्या होती है जिसे संसाधक एक बार में संसाधित कर सकता है। तो राइट आंसर बनेगा इस क्वेश्चन का दोस्तों option C word length. Word length यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। वर्ड लेंथ आंतरिक डेटाबेस रजिस्टर एलयू की चौड़ाई पर निर्भर करता है। एक प्रोसेसर एक बार में जितना बिट प्रोसेस कर सकता है। ऑप्शन सी राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर अगला है, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है, कौन सा कंप्यूटर पेरिफेरल आपको भौतिक छवि या दस्तावेज की प्रतिलिपि बनाने और उसे डिजिटल छवि के रूप में अपने कंप्यूटर पर सहेजने की सुविधा प्रदान करता है? तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा ऑप्शन सी स्कैनर। स्कैनर एक कंप्यूटर पेरिफेरल है जो भौतिकी छवि या दस्तावेज की प्रतिलिपि बनाने और उसे डिजिटल छवि के रूप में अपने कंप्यूटर पर सहेजने की सुविधा प्रदान करता है। क्वेश्चन नंबर अगला है और अंतिम क्वेश्चन है इस, इस क्लास का, क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है, अंडो फंक्शन कीबोर्ड शॉर्टकट क्या है दोस्तों आपको बताना है। तो राइट आंसर हो जाएगा option A control plus Z है दोस्तों। कंट्रोल प्लस वी का यूज पेस्ट करने के लिए किया जाता है। ऑप्शन सी में कंट्रोल प्लस सी दिया गया है, इसको कॉपी करने के लिए किया जाता है। कंट्रोल प्लस यू यहाँ पे दिया गया है, यू का रेखांकित करने के लिए किया जाता है, अंडरलाइन टेक्स्ट का शॉर्टकट की है दोस्तों ऑप्शन। तो यहाँ पे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए है कंट्रोल प्लस जेड। दोस्तों यदि आपको क्लास पसंद आ रहा है तो क्लास को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करते रहिए दोस्तों। दोस्तों आज की इस क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, धन्यवाद।